अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Daraar. क्या Irha को तलाक मिल जाएगी और Sajal को बिज़नेस के प्रॉफिट के लिए सुल्तान के हाथों Shaheer बेच देगा? अब आगे आखिर क्या होने वाला है, वीडियो को मुकम्मल देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप आसानी से देख सकें। Irha को काफ़ी देर हुए घर से निकले, लेकिन अभी तक Shaheer ny Sajal से शादी के बारे में सोचा भी नहीं। ये बात Sajal को बहुत परेशान करती है, इसलिए Sajal बात पे बात Shaheer से लड़ती रहती है, झगड़ती रहती है, जो कि Shaheer को भी अब उकता देता है। वो कहने लगता है, Irha तो ऐसे नहीं करती थी। ऐसे में Sajal कह देती है, वो तुम्हारी बीवी थी, मैं तुम्हारी बीवी नहीं हूँ, मुझे तो तुमने कोई मकाम ही नहीं दिया, मैं तुम्हारे काम क्यों करूँ, नुकरानी हूँ क्या तुम्हारी? Sajal भी दो टोक उसे जवाब देती है। दूसरी तरफ Irha की बेटी फ़ातिमा की सालगिरह है, माँ की ममता तड़प उठी, इसलिए बगैर कुछ सोचे समझे Shaheer के घर अपनी बेटी से मिलने आ जाती है। Shaheer चूँकि ऑफिस गया है, इसलिए वो जल्दी से बेटी से मिलने आ गई। बहुत से तोहफे उसके लिए लेकर आती है। बेटी से मिलकर रोने लगी, प्यार किया और चली गई। लेकिन रात को जैसे ही Shaheer वापस आया, Sajal ने कह दिया, वो औरत अब इस घर में मुझे बर्दाश्त नहीं होती, उसे कह दो वो यहाँ पर बहाने बहाने से ना आया करे और ये सारे तोहफे पकड़कर बाहर फेंकवाने लगी हूँ मैं। ऐसे में Shaheer थोड़ा सा नरम पड़ता है, नहीं उसकी माँ लाई है, उसका पूरा हक है उसको देने का, इसलिए तुम ये तोहफे बाहर नहीं फेंकवाओगी। ऐसे में Sajal और ज़्यादा भड़क पड़ती है, ऐसे तो नहीं चलेगा, ऐसे तो नहीं होने दूंगी मैं, उसे कहो इस घर में ना आए वरना मैं बहुत बुरा करने वाली हूँ सबके साथ। दूसरी तरफ सुल्तान, जो कि किसी ना किसी तरीके Shaheer को बिज़नेस में लॉस करवाना चाहता है, वो अब बहुत से प्लान सोचता है। बहुत सालों से उसकी मेहनत थी कि वो Shaheer को नीचे गिराए। आखिरकार Shaheer का बिज़नेस नीचे गिरना शुरू हो ही गया। ऐसे में उसने Shaheer की गर्लफ्रेंड को अपने साथ मिलाया और उसकी कमज़ोरियों के बारे में उससे पूछा। अब ये गर्लफ्रेंड ही उसको मशवरा देगी कि Sajal के साथ रिश्ता बना लो। Sajal के लिए तो उसने अपना घर बर्बाद भी कर लिया, लेकिन Sajal को नहीं छोड़ा। ऐसे में Sajal तुम्हारे लिए बहुत ही प्रॉफिटेबल साबित होगी। सुल्तान जो कि बिजनेस माइंड रखता है, वो अब Sajal को खरीदेगा। यहाँ पर वो एक पार्टी अरेंज करता है जिसमें Sajal और Shaheer दोनों इनवाइटेड हैं। Shaheer Sajal को एक सेक्सी ड्रेस पहनवा कर यहाँ पर लेकर आता है, क्योंकि Sajal ने उसका बिज़नेस प्रमोट करना है, उसकी इज्जत नहीं है। अगर Irha होती तो ऐसा ड्रेस उसको कभी भी ना पहनवा कर लाता। यहाँ पर सुल्तान Sajal को देखकर काफ़ी खुश हो जाता है और वो Shaheer से फिर Sajal के बारे में डील करेगा। अगर तुम चाहते हो कि तुम बिज़नेस में तरक्की करो तो तुम इसको कुछ रातें मेरे पास गुजारने के लिए भेज दो। ऐसे में Shaheer भी इसकी बात मान जाएगा।
और वो सज्जल को सुल्तान के हाथों बेच देगा, यानी कि वो बिज़नेस के शेयर्स खरीदेगा और सज्जल को कुछ रातें गुजारने के लिए सुल्तान के पास भेजेगा। तभी सुल्तान सज्जल के साथ भी डील करेगा कि मैं तुम्हें माला माल कर दूंगा, इतनी दौलत दूंगा जिसका कभी तुमने तसव्वुर भी नहीं किया। और शहीर तो वैसे ही सड़क पर आने लगा है, मुझसे हाथ मिला लो और शहीर के बारे में मुझे बताओ, मैं उसे बर्बाद करना चाहता हूँ, मैं उसे सड़क पर लाना चाहता हूँ। अब सज्जल यहाँ पर सुल्तान से हाथ मिला लेगी क्योंकि उसको भी गुस्सा है कि ये सिर्फ मुझे इस्तेमाल करता है, शादी नहीं। इस तरह सुल्तान ने हर तरीके से शहीर को फंसा दिया। अब शहीर को बर्बाद होने से कोई नहीं रोक सकता। सज्जल जो है यहाँ पर शहीर से भी पैसा बटोरती है और वहाँ पर सुल्तान से भी। सज्जल का तो काम ही यही है। अब बहुत से लोगों ने जब ये वाला सीन देखा Promo में, उन्हें लगा कि Irha को talaq हो गई। मैं आपको बताती चलूँ, ये Irha का talaq का नोटिस नहीं, उसका अपॉइंटमेंट लेटर है। Irha को जॉब मिल चुकी है। Irha की बहुत सी परेशानियां ख़त्म होने वाली हैं, लेकिन सबसे बड़ी परेशानी उसकी यही है कि फ़ातिमा सज्जल और शहीर के पास है और सज्जल जैसी औरत उसकी परवरिश क्या करेगी जिसका ख़ुद अपना ही कोई ठिकाना नहीं। जहाँ पर पैसा मिलता है वहीं पर भागी जाती है। तो मेरी बेटी को भी ऐसा ही ना बना दे। अब Irha खुद को इतना मजबूत बनाना चाहती है कि वो शहीर जैसे इंसान से अपनी बेटी ले ले। वैसे तो वो बहुत जल्द बेटी ले लेगी क्योंकि शहीर जैसा इंसान अब खुद बहुत जल्द सड़क पर आने वाला है। फ्रेंड्स, आपको ये Promo रिव्यू कैसा लगा ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।